Hello friends, welcome to food fest with family and friends. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ टेस्टी और झटपट बनने वाले नाश्ते की रेसिपी। इसे आप नाश्ते में खाएं या बच्चों को टिफ़िन में लगा कर दें या फिर सफ़र पर बना कर ले जाएं। ये इतना टेस्टी नाश्ता है कि आप इसे एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाकर ज़रूर खाएंगे। तो चलिए इसे बनाते हैं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, जिससे कि आप मेरी आने वाली नई रेसिपीज़ को भी देख सकें, वो भी बिल्कुल फ्री में। और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। इसके लिए मैंने लिया है एक कप गेहूं का आटा और आधा कप बेसन, और साथ में मैंने लिए हैं कुछ मसाले, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो ये स्किप भी कर सकते हैं, और लिया है आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। अब इन सभी को आटे में मिला लेंगे। और मैंने यहाँ पर लिया है एक टेबल स्पून कसूरी मेथी, मैंने इसे मसल कर बारीक कर लिया है और साथ में ऐड किया है नमक स्वाद अनुसार, और ऐड किया है मुट्ठी भर धनिया पत्ती बारीक कटी हुई, और लास्ट में ऐड किया है दो चम्मच देसी घी। और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मैंने ऐड किया है आधा चम्मच अजवाइन, इसे हल्का सा हथेलियों से मसल लिया है। आप इसे पहले भी ऐड कर सकते हैं मसाले डालते टाइम। और अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके पूरियों के आटे की तरह इसका डो बना लेंगे। और ये देखिए इसका डो तैयार हो गया है। और इसे 10 से 15 मिनट के लिए हम ढककर रख देंगे। और ये 10 से 15 मिनट हो गए हैं और अब इसे थोड़ी देर और मसल लेंगे। अब जितना आटा हम रोटियों के लिए लेते हैं उससे थोड़ा ज़्यादा आटा लेकर उसका पेड़ा बना लेंगे। और बेलन पर भी इस तरीके से घी लगा लेंगे तो ये चिपकेगा नहीं। और इसे रोटी के साइज़ से थोड़ा बड़ा बेल लेंगे। और इसे इस तरह से ग्लास की हेल्प से राउंड शेप में कट कर लेंगे। और इसका एक्स्ट्रा आटा निकाल लेंगे। और अब इन्हें भी हल्का सा बेल लेंगे, जिससे कि इनका साइज़ थोड़ा बड़ा हो जाएगा।
और ये देखिए सभी बराबर शेप में तैयार हो गए हैं पूड़ियों के जैसे। और आप इन्हें नॉर्मल पूड़ियों की तरह से भी बेल सकते हैं। और अब इन्हें गर्मा गर्म ऑयल में डालते जाएंगे। और एक बार ऑयल गर्म होने के बाद फ्लेम लो टू मीडियम ही रखनी है और इन्हें जल्दी जल्दी अलट पलट करते हुए सेक लेना है, नहीं तो ये जल जाएंगी। और ये देखिए हमारा गर्मा गर्म टेस्टी नाश्ता तैयार है। थोड़ी देर इस तरीके से रखेंगे जिससे कि इनका एक्स्ट्रा ऑयल कढ़ाई में ही निकल जाएगा। और ये हमारा गर्मा गर्म टेस्टी नाश्ता तैयार है। अब आप इन्हें गर्मा गर्म खाइए, चाहे तो चाय के साथ या आम की लौंजी के साथ या अचार के साथ, या ये ऐसे भी खाने में बहुत टेस्टी लगेंगे। आप भी घर पर इन्हें ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.